तो फ्रेंड्स, क्या आपको भी आपकी गर्लफ्रेंड छोड़कर भाग चुकी है और आप उसकी यादों में दिन रात आँसू बहा रहे हैं? क्या आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप क्या करें और आप बस रो रहे हैं, बिलख रहे हैं, दिन भर परेशान हैं, हताश हैं और घर वाले भी पूछ रहे हैं कि बेटा हुआ क्या, कुछ तो बता। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक यही है कि आप कैसे अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड को भुला सकते हैं। फ्रेंड्स देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि एक लड़की के जाने से कुछ नहीं होता। ज़िंदगी बहुत लंबी है और आगे आपको बहुत कुछ करना है। अगर एक लड़की के जाने से अगर आपको इतनी प्रॉब्लम हो रही है ना, तो आप लाइफ में कुछ नहीं कर सकते। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो यही है हमारा पॉइंट कि आपको खुद को, अपने आप को संभालना पड़ेगा। फ्रेंड्स, खुद सोचो कि एक वो लड़की जिसने आपकी वैल्यू इतनी नहीं की, वो चली जा चुकी है और आप उसके बारे में अभी भी इतना सोच रहे हैं। अरे छोड़ो ना यार, लड़की के बारे में इतना सोचना ही नहीं है। दूसरा देखो फ्रेंड्स, आप याद रखो कि खुद की भड़ास निकालो, अंदर जो भी जो भी आपके अंदर भरा हुआ है ना, उसमें घुटो मत, उसको निकाल दो, निकाल कर फेंक दो। आप चाहो तो खूब जोरों से चिल्लाओ, चीखो बंद कमरे में, हो सके तो शीशे के सामने जाओ और खूब ज़्यादा चिल्लाओ, खूब ज़्यादा चीखो, पिल्लो लीजिए उस पर खूब मुक्के मारिए, जो मर्जी वो करिए, लेकिन याद रखिए कि हर्ट मत करिए, फिजिकली हर्ट अपने आप को मत करिए। फ्रेंड्स, उसके बाद मैं आपको बता दूं थर्ड पॉइंट कि आप उसके जो भी उसके रिलेटेड चीज़ें हैं उसको अपने आप पास मत रखिए। उससे कुछ भी, चाहे उसकी फ़ोटोज़ हों, उसके मैसेजेस हों, उसका कांटेक्ट हो, उसका जो भी हो, चाहे उसकी फ़ोटो कहीं गैलरी वॉल्ट में पड़ी हो, कहीं पे भी पड़ी हो, हर एक निशान मिटा दो, कुछ भी मत रखो उससे रिलेटेड। नहीं तो होगा क्या, आप रात भर उठोगे, उसके व्हाट्सएप के लास्ट सीन देखोगे और अपने आप को घुटोगे अपने आप में। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है फ्रेंड्स आपको। उसके कांटेक्ट को भी डिलीट कर दो, मत देखो उसके कांटेक्ट को। उसने आपको ब्लॉक कर दिया है, उससे पहले आप उसको ब्लॉक कर दो यार, उसको ब्लॉक करो, उसके बाद नंबर डिलीट करो साला। उसके बाद फ्रेंड्स है कि आप अपने किसी अच्छे दोस्त से बात करें, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो। अगर लड़की है तो और भी ज़्यादा मस्त चीज़ है, किसी लड़की से या लड़के से जाके बात करो जो कि आपके बातों को समझ सके। फ्रेंड्स, बात करने से ये होगा कि वो आपको एक सही राह दिखाएगा और आपको मोटिवेट करेगा। फ्रेंड्स, उसके बाद है कि आप अकेले ना बैठो, क्योंकि आप अगर अकेले बैठोगे ना, अकेला दिमाग शैतान का घर होता है। अब अकेले बैठोगे ना आप, तो आपको कुछ और नहीं सूझेगा, कुछ भी नहीं। आपको क्या सूझेगा कि यार वो बंदी मुझे छोड़कर चली गई, उससे रिलेटेड आप अच्छी अच्छी बातें सोच रहे होगे जो वो थी, जो वो थी, जो आपके साथ किया करती थी, उसको ही देखकर आप घुट रहे होगे। फ्रेंड्स, मैं मानता हूँ कि जब ब्रेकअप हो जाता है तो हमारा मन करता है कि हम अकेले ही बैठे रहें, हमारा कुछ करने को मन नहीं करता, ना खाने का, ना पीने का, ना कुछ भी करने का, सिर्फ अकेले बैठ के उसको याद करने का मन करता है। लेकिन फ्रेंड्स, आपको ये नहीं करना है, अकेले तो बैठना ही नहीं है।
उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि आप नए दोस्त बनाएँ, आप नए दोस्त बनाएँ, उनके साथ घूमें फिरें, मस्ती मजाक खेले कूदे, जो मर्जी वो करें, लेकिन आप दोस्तों के बीच रहिए। क्योंकि फ्रेंड्स होगा क्या कि आप तब दोस्तों के बीच रहेंगे तो आप उसको भुला देंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा, वो लड़की आपके दिमाग से यूँ निकल जाएगी, और मैं कह रहा हूँ दिल से भी निकल जाएगी। तो आप नए फ्रेंड्स बनाइए, उनके साथ मस्ती कीजिए, मजाक कीजिए, जो मर्जी वो कीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि आप खुद को बिज़ी रखिए, कुछ भी करिए, आप अपने आप को बिज़ी रखिए। हो सकता है कि आप एक जिमनास्ट नया, अ, कुछ भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, आप हो सकता है आप कंप्यूटर क्लासेस नहीं ज्वाइन कर लीजिए, आप जिम क्लासेस नहीं ज-, ज्वाइन कर लीजिए, उसकी मेंबरशिप ले लीजिए, जो मर्जी आप वो करिए। आप एक रूटीन बना लीजिए कि आपको शाम को 5 से 7 बजे तक पार्क में जाना है और लड़कियां ताड़नी है, आप वो ही कीजिए, लेकिन अपने आप का रूटीन बनाइए और अपने आप को बिजी रखना स्टार्ट कीजिए। नया शो, शो देखिए, टीवी पे जो भी आ रहा है, साला सास बहू का सीरियल देखिए, कुछ भी देखो पर बिजी रखो। और आप चाहो तो आप गाने सुन सकते हो, डांस स-, मतलब कर सकते हो, जो मर्जी, मतलब कि आप गाने सुनिए, नए नए गाने में शौक डालिए, नए गाने पुराने गाने जो मर्जी वो गाने सुनिए, लेकिन सुनिए। उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि आप हो सके तो, वैसे तो नहीं मन करता है, मुझे पता है बहुत ही अजीब सी चीज़ है ये, लेकिन आप हो सके तो योगा करिए। क्योंकि फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, योगा और मेडिटेशन से जो पावर मिलती है ना, वो दुनिया के किसी भी चीज़ से नहीं मिल सकती। आप सुबह उठ के योगा करिए, सिंपल योगा करिए, कोई मतलब आपको तूफानी करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल अगर चीज़ें करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी उससे। फ्रेंड्स उसके बाद है कि आप खुद को टाइम दो और खुद का ख्याल रखो। यार आप उसका भी तो ख्याल कभी रखते ही थे ना, तो आज आप खुद का ख्याल रख लो। मतलब उस बंदी का, एक पराई लड़की का आप ख्याल रखते थे, उसके बारे में सोचते थे, आज साला खुद पे जब बात आई है तो आप खुद के लिए इतना नहीं कर सकते हो, उसके लिए इतना सोच रहे हो। एट फ्रेंड्स तो फिर यही कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको अपने दिमाग में रखनी है, और मैं आपको गारंटेड 110% आपको मैं लिख कर बॉन्ड पेपर पे साइन कर कर दे सकता हूँ कि वो लड़की आपको पता भी नहीं चलेगा कि उसका क्या होगा, वो आपके दिमाग और दिल से यूँ चुटकियों में निकल जाएगी। और फ्रेंड्स मैं आपको एक और लास्ट चीज़ बताऊं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप एक नई बंदी सेट करो। कोई भी बंदी यार, कैसी भी हो, उसके पीछे पड़ जाओ, उसके पीछे पड़ जाओ, उस पर लग जाओ, उसे बस ये समझ लो कि आप उसको, आपको उसको पटाना है। क्योंकि होगा क्या, जब आप उसके पीछे पड़ोगे ना तो ये बंदी आपके दिमाग से यूं ही निकल जानी है। लोग कहते हैं कि यार पहला प्यार भुलाए नहीं भूलता, मतलब कितना ही भुला लो पहला प्यार तो पहला ही प्यार होता है। मैं कह रहा हूँ साला अगर दूसरी बंदी अच्छी होगी ना, दूसरी मस्त हो, तो साला पहले की याद भी नहीं आती। और मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ दोस्त ये।
तो आप दूसरी बंदी सेट करो, तीसरी करो, मतलब अरे बंदी तो है ही है यार, आज नहीं तो दूसरी बंदी ले लेनी है। आपको क्या है, बंदी की कमी थोड़ी है, और एक बंदी छोड़ के चली गई, सब ऐसी थोड़ी होती हैं यार। तो फ्रेंड्स ये कुछ चीज़ें हैं, अगर आप इन चीज़ों को याद रखोगे तो मैं आपको बता रहा हूँ आप बहुत ही ज़्यादा आपको रिलीफ मिलेगा और बहुत आप खुश रहेंगे ज़िंदगी में। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। आपको अगर और कोई प्रॉब्लम भी आ रही हो तो आप ज़रूर comment करिए, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए, और आपको ना लगी हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपको थोड़ी सी भी लगी हो तो यार लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो comment में ज़रूर पूछेगा। Thank you friends.